आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है which of following pair of compounds is to exhibit the same colour in aqueous solution. तो जो हमारा कलर इन एक्वा solution हमारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स के कंपाउंड्स शो करते हैं वो due to D N D transition या फिर हमारा चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा की वजह से शो करते हैं। तो यहाँ पे हम डी डी ट्रांजिशन के साथ डील करेंगे और जो हमारा डी डी ट्रांजिशन होता है वो होता है जब हमारा एक इलेक्ट्रॉन एक लोअर एनर्जी डी ऑर्बिटल से एक हायर एनर्जी डी ऑर्बिटल में जाता है और उसकी वजह से वो जो आ, हमारा लाइट एब्जॉर्ब करता है उसका फ्रीक्वेंसी विजिबल रेंज में लाई करता है और जो फ्रीक्वेंसी वो एब्जॉर्ब करता है उसका हमें कंटेम्प्रेरी यानी कि अपोजिट फ्रीक्वेंसी का लाइट दिखता है। तो डी डी ट्रांजिशन जो होता है वो हमारे डिपेंड करता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो हम इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन हमारे इनके ऑक्सीडाइज स्टेट में लिखेंगे और उसके बाद हम उसके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे हमारा F E C L three में हमारा एफ ई प्लस थ्री होगा सिंस सी एल माइनस वन होता है और सी यू प्लस टू होगा। तो जो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा ऑफ डी ऑर्बिटल वो होगा हमारा जो है थ्री डी और यहाँ पे होगा हमारा फाइव और जो हमारा सी यू होगा वो होगा हमारा थ्री डी नाइन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सिंस हमारा जो डी ऑर्बिटल होता है उसमें पांच हमारे ऑर्बिटल होते हैं और पांच ऑर्बिटल के भरने के बाद हमारा पेयरिंग शुरू हो जाता है। तो जो हमारा कॉपर है इसके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होगा for D D transition. Meanwhile हमारे आयरन के पास टोटल फाइव इलेक्ट्रॉन होंगे फॉर डी डी शेयरिंग, इसलिए इन दोनों का जो कलर होगा वो वैसे सेम नहीं होगा इस क्वेश्चन में। अब हमें दिया गया है V O C L two और C U C L two, जहाँ पे सी you again हमारे थ्री डी नाइन में है और जो हमारा V O C L two है वो हमारा होगा थ्री डी वन में। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं वैनेडियम और कॉपर जो है दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है और इसी वजह से इनका जो कलर होगा वो सिमिलर होगा इन एक्वा solution. फिर हम देखते हैं C U C L two और F E C L two, जहाँ पे एफ ई प्लस टू है और सी यू हमारा अगेन प्लस टू है। तो जो C U C L two होता है वो हमारा यहाँ पे थ्री डी सेवन होगा। मीनवाइल हमारा जो एफ ई होगा वो यहाँ पे थ्री डी सिक्स होगा। तो यहाँ देख सकते हैं सिंस यहाँ पे सेवन इलेक्ट्रॉन हमारे यहाँ पे जो है टोटल दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, यानी कि फोर इलेक्ट्रॉन्स, और जो हमारे बचे हुए थ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो अनपेयर्ड होंगे। मीनवाइल हमारे आयरन में तो हमारे पास टोटल फोर इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड होंगे, तो इनका कलर भी सेम नहीं होगा। अब मैंगनीज जो होता है वो हमारे यहाँ पे प्लस टू में है और आयरन यहाँ पे अगेन प्लस टू में है। तो आयरन हमेशा की तरह हमारा प्लस टू ऑक्सीडेशन में स्टेट में थ्री डी सिक्स होगा। मीन वाइल हमारा मैंगनीज थ्री डी फाइव होगा। तो यहाँ पे भी हमारे number of unpaired electron same नहीं है सिंस यहाँ पे हमारे पाँच इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे हमारे फोर इलेक्ट्रॉन है। तो वैसे यहाँ पे हमारा जो V O C L two है, यहाँ पे ऑक्सीजन का माइनस टू और क्लोरीन का माइनस वन तो हमारा वैनेडियम जो है वो प्लस फोर होता है और कॉपर हमारा प्लस टू होता है। तो हम हम देख सकते हैं कि हमारा ऑप्शन नंबर टू जो है उसमें हमारे दोनों जो कंपाउंड्स हैं उनके पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है इन their valence shell, जो हमारा अनपेयर्ड है, जिसकी वजह से जो इनका कलर होना चाहिए वो सेम होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर टू हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।